हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं paneer makhni. दोस्तों, ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा अच्छा बना था। और आप इसको किसी के साथ भी खा सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बना था। और मतलब ए, अगर आप इसको एक तरह इस तरह बनाएँगे मेरी तरीके से तो आप रेस्टोरेंट में खाना भूल जाएँगे। बस चलिए टाइम बर्बाद किए, हम चल बनाना शुरू करते हैं। हम इस एक प्याज लेते हैं, उसको मोटा मोटा काट के फाइन प्यूरी बना लेते हैं उसका। ये कुछ मसाले हैं, धनिया, जीरा, छोटी इलायची और ये लाल मिर्च, काली मिर्च। और बस इसको ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। इसको जलाना नहीं है, बस इसका कच्चापन निकल जाए और एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। जो भीनी भीनी खुशबू होती है, मसाले भुनिए तो कितना अच्छा मतलब भीनी भीनी खुशबू आती है। बस वैसा ही महक आना है इसमें, इतना ही भुनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। और बस देखिए इसको भून लेते हैं, हमने बहुत ज़्यादा नहीं, आप इसको हाथ से भी छू के देख लीजिए, बहुत इतना ज़्यादा गर्म नहीं रहेगा क्योंकि बहुत धीमे आंच पे इसको भूनते हैं तो बहुत ज़्यादा भी नहीं, बस उसको दरदरा हमने पीस, पीसना है उसे मसाले को। फिर एक हमने फ्राईदान लिया है, उसमें बटर और घी डाला है। आप मखनी बना रहे तो बटर तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो बस उसको थोड़ा सा हमने गरम किया, ज़्यादा नहीं गरम करना, बटर जल जाएगा। इसमें हमने डाला है अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। इसको ज़्यादा नहीं भुनेंगे, बस हल्का सा ही भुनेंगे, इसका कच्चा पन निकालना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, नहीं तो बहुत अच्छा स्वाद नहीं आता है, कम ही भुनना है। बस ये जैसे ही भुन जाएगा तो फिर जो हमने प्याज की प्यूरी बनाई थी वो इसमें डाल देंगे। देखिए एकदम फाइन प्यूरी है, बस ऐसे ही आपको प्यूरी इसमें डाल देनी है और इसको अच्छी तरह चलाते हुए इसको भून लेना है। थोड़ा सा लाल कलर चेंज हो जाएगा, इस स्टेज तक इसको भुनेंगे। बर्तन ही देखिए छोड़ने लग गया और हल्का हल्का आपको बटर भी दिख रहा होगा। बस ऐसे ही इसको भून लेना है। देखिए एकदम हमारा भुन गया। यहाँ पे हम आँच को धीमा कर देते हैं और डालते हैं इसमें आध, आधी कटोरी फिटी हुई फ्रेश दही। फ्रेश दही लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, वो फटेगा नहीं। खट्टी दही होती है तो वो डालने पे फट जाता है। और आँच धीमा रखना है और इसको रेगुलर चलाना है जब तक ये इसमें मतलब बुलबुले ना आने लग जाएं तब तक इसको मतलब चलाना है, नहीं तो फट जाएगी दही। इसमें फिर वही जो दरदरा किया हुआ मैंने मसाला भुना हुआ था वो पीस के रखा है, बस वो डाल दिया यहाँ पे। बस इसको चलाते रहेंगे, थोड़ा सा भुन जाएगा। उसके बाद ये हम कुछ काजू और बादाम लिए हैं, भिगो दिए थे, बस इसकी प्यूरी बना लेंगे इसमें डालने के लिए। मखनी है तो ये तो रिच स्वाद में बनता ही है, तो बस उसकी प्यूरी बना लिया और इसमें हमने डाल दिया।
देखिए बस इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि ये काजू का पेस्ट है तो नीचे ये लग, काजू का पेस्ट नीचे किसी भी सब्जी में डालेंगे तो वो लगता ज़रूर है। बस इसको चलाते रहेंगे। और फिर हम गृहिणियों का क्या है, किसी भी चीज़ में बस उसको निक, निकालना होता है, बाल के खाल वो कहते हैं ना, बस वही हाल है कि बस बर्तन में जो लगा है बस पानी डाला और निकाल लिया, कभी वेस्ट नहीं जाने देते हैं। बचत करने की हम लोगों में खूबी होती है। बस वही बर्तन से निकाला और इसमें डाल दिया, मिक्स किया अच्छी तरह, चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे पकड़े ना। बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत टाइम नहीं लगता है। बस आपको देखने में लग रहा होगा इतना टाइम लगा, पर दोस्तों सच बता रही हूँ इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा था। फिर यहाँ पे हमने थोड़ा सा फ्रेश मलाई डाली है, जो घर की दूध के ऊपर मलाई आती है, बस उसी को हमने लिया है और उसको फेंट लिया है, बस इसमें डाल दिया है। उसके बाद मिक्स करके इसको ढक के पका लिया था। देखिए ऊपर इसमें को, कोरमा आ गया था पूरा बटर बटर। इस, ये हमारा पक गया है, इसको मिक्स किया अच्छी तरह। अब यहाँ पे जिस हिसाब से आपको पतला खाना है या गा, मतलब गाढ़ा खाना है, जैसा भी खाना है उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल लीजिए। और थोड़ी देर अभी पकेगा तो देख के, मैं वैसे ज़्यादा पानी नहीं डाली हूँ, इसमें कम डाली हूँ। और बस इसको थोड़ा उबाल आने के लिए ढक देंगे। जैसे ही उबाल आएगा उसमें हम पनीर काट के डाल देंगे। बहुत ज़्यादा छोटा और ज़्यादा या बहुत बड़ा पीस नहीं किया हमने, छोटा ही पी, बी, बीच का पीस किया है, इसमें डाल दिया। बस इसको थोड़ी देर उबाल आने तक और नमक डाल के ढक के पका लेंगे। ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस दो तीन मिनट, ताकि इसमें जो स्वाद मैंने मसाला डाला है सब पनीर में मिल जाए। और बस हमारी सब्ज़ी रेडी है। ऊपर से हमने कसूरी मेथी क्रश करके डाल दिया है और इसको थोड़ी देर और पकने दिया कसूरी मेथी के साथ। फिर हम एक बर्तन लेंगे तड़का लगाने के लिए, उसमें घी डालेंगे। आप बटर में भी बना सकते हैं, अगर बटर घी नहीं है तो आप नॉर्मल तेल में बना सकते हैं। पर मेरी राय तो यही है कि अगर आप बना रहे हैं, मखनी बना रहे हैं, तो मखनी तो बटर और घी में ही अच्छा लगता है। बस तड़का लगाने के लिए इसमें हमने कुछ कैप्सिकम के टुकड़े लिए, आप हरे कैप्सिकम लिया हमने, आपके पास और भी शिमला मिर्च हो, जैसे लाल शिमला मिर्च, हरे पीली शिमला मिर्च, वो सब भी डाल सकते हैं। ये टमाटर मैंने लिया है, एक टमाटर लिया, उसको बीज निकाल दिया है। और मैं अदरक के टुकड़े लिए हूँ। बस इसको तड़के में डाल के थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। ज़्यादा नहीं पकाना है, इसका क्रंच बना रहना है। बस इतना देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है। बस हमारी सब्ज़ी ये रेडी है खाने के लिए। देखिए, बस इसमें ऊपर से हमने गरम मसाला डाल दिया और जो हमने तड़का तैयार किया था वो ऊपर से डाल दिया। देखिए, देखने में कितनी अच्छी लग रही है। इसको अच्छा सा मिक्स दे दिया हमने और बस लाजवाब। पूरे घर में खुशबू फैल गई थी, बहुत ही अच्छा बना था। देखने में आपको जितनी अच्छी लग रही हो उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में अच्छी थी दोस्तों। बना के देखिएगा और अगर आपको थोड़ा सा भी मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो बस इसको सर्विंग प्लेट में रखते हैं और ये अभी रखेंगे तो ये अभी और गाढ़ा होगा। अभी आपको थोड़ा सा पतला दिख रहा होगा पर ये अभी थोड़ा सा और गाढ़ा होगा। हम इसको गरम गरम ही रख रहे हैं। बस इसको हम खाते हैं लच्छा पराठा के साथ। आप इसको नॉन के साथ खा सकते हैं, पूड़ी के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, राइस के साथ, किसी के साथ भी अच्छा खा सकते हैं इसे।